हेलो दोस्तों, एक नए वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। Student, यह वीडियो है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की, सिर्फ तीन ब्रांच वाले पढ़ सकते हैं, electrical engineering, computer science engineering and electronics engineering. साथ में पढ़ सकते हैं जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे A L P, group D other तैयारी कर रहे हैं और इलेक्ट्रिकल ब्रांच या इन सब ब्रांचों तो उसमें मतलब टॉपिक्स पूछी जाती है, इसलिए अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। Lesson-2 हमारा चल रहा है और नंबर सिस्टम है। नंबर सिस्टम के बारे में हम बताएंगे आपको, लेकिन इससे पहले नंबर सिस्टम की एक वीडियो बना दी गई जिसमें कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, कुछ परिभाषा बता के। अब दोस्तों ये नेक्स्ट वीडियो आती है इट्स कन्वर्जन पर, यानी अगली हेडिंग आपकी इट्स कन्वर्जन है। इस वीडियो में हम तीन कन्वर्जन बताएंगे, यानी डेसिमल से बाइनरी नंबर सिस्टम, डेसिमल से octal नंबर सिस्टम, डेसिमल से Hexa-decimal नंबर सिस्टम में कैसे बदलते हैं। सभी चीज़ें समझेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझते हुए चलते हैं। आइए दोस्तों बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं दोस्तों, अभी तक हमारे नए हो और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरीके से आप लोग के लिए डेली वीडियोस लाते रहते हैं और शेयर कर देना कमजोर Student के साथ। तो अब चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले दोस्तों Decimal Number system से बाइनरी नंबर सिस्टम की तरफ कैसे करेंगे। देखिए जो Decimal Number system होता है इसका बेस है रेडियस 10 होता है, बाइनरी नंबर सिस्टम का बेस है रेडियस 2 होता है। अब उसके अकॉर्डिंग हम देखिए कैसे करते हैं। आइए कुछ सबसे पहले देखिए यहाँ पे दोस्तों इसको करने के लिए दो मेथड होते हैं। पहला मेथड होता है डबल डबल मेथड, दूसरा होता है स्ट्रीमलाइन मेथड। तो दोस्तों मैं बता दूं डबल डबल मेथड क्या होते हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या करते हैं, जो नंबर दिया रहता है उसको हम दो से भाग देते हैं और कब तक देते हैं, तब तक कि जीरो जीरो का हालांकि कहते हैं बट जीरो कहीं नहीं दिया गया, 1 तक आता है, वहां तक हम भाग देते हैं डबल डबल मेथड का, फिर नीचे से ऊपर लिख देते हैं। एक दूसरा मेथड दोस्तों होता है जो स्ट्रीमलाइन मेथड होता है, जो कि डायरेक्ट काम करता है, लेकिन दोस्तों इसका उपयोग परीक्षा में नहीं करते हैं क्योंकि यह सिर्फ परीक्षा में आंसर के लिए काम करता है। आइए सबसे पहले हमने तो डबल डबल मेथड बता दिया कि दो से भाग वगैरह देते हैं, तो सबसे पहले इसमें कैसे क्वेश्चन बनते हैं उसको हम समझते हुए चलते हैं। देखिए फर्स्ट है ना, इसको इस तरह से मान लीजिए, इस तरह से फर्स्ट। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन ऐसे ही आता है आपको पेपर में, इस तरह से 18 दिया रहेगा, बेस 10 दिया रहेगा, is equal to इस तरह से कोष्टक मतलब दिया रहेगा कितना होगा और 2 में इसको चेंज कीजिए। तो दोस्तों इसको हमें बदलने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इस तरह से दो हमें लाइनें खींच देनी होंगी और यहाँ से हमें 18 लिख देना पड़ेगा, साथ में यहाँ लिखना पड़ेगा हमें कैरी, ठीक है, C A double R Y, carry. Carry मतलब हासिल जो आपका आएगा। तो हम क्या करेंगे, जो संख्या दी रहेगी इसको हम दो से भाग देंगे, जो भाग देंगे यहाँ पे लिखेंगे और जो कैरी बचेगी वो नहीं बचती तो जीरो लिखेंगे। तो देखिए दो में नाइनटीन का भाग देंगे, दो नौ अट्ठारह हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, कैरी कितना बचेगा, जीरो बचेगा। फिर दो से जब भाग देंगे दो चौक आठ हो जाएगा, कैरी कितना बचेगा, वन बचेगा। फिर हम दो से दोस्तों भाग देंगे तो फिर हमारा कितना करें, दो जाएगा और यहाँ पे वन आ जाएगा। फिर दो से दोस्तों देंगे तो यहाँ पे वन आ जाएगा और यहाँ पे हमारा जीरो आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं। और मैं बता दूं, यहाँ देख सकते हैं थोड़ी सी एरर हुई कि दो दूना चार हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ आपके कितने जाएंगे, यहाँ पे आपके हो जाएंगे ए आपका जीरो आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो दूना चार हुआ आपका, दो दूना चार तो जीरो, इस तरह जीरो, क्योंकि पूरा चल गया, कैरी नहीं बचा था। फिर अब दोस्तों यहाँ फिर दो से भाग देते हैं और यहाँ पे जीरो लिखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हो चुका है। लेकिन मैं बता दूं दोस्तों यहाँ पे जीरो कोई कंडीशन नहीं लिखी होती कि यहाँ जीरो ही लाना है। लेकिन दोस्तों अगर ऐसा नहीं जीरो लिखते हैं तो यहाँ से करके इस तरह लिखने होते हैं, लेकिन इसको आसान बनाने के लिए हम इस तरह से जीरो के एक बार और भाग दे के जीरो को यहाँ करके यहाँ लाते हैं। अब बता दूं दोस्तों ऐसा आने पर आपको नीचे से ऊपर की तरफ लिखना है, यानी इस तरह से बाण लगा दीजिए, नीचे से ऊपर संख्याओं को लिखिए और बेस टू लगा दीजिए तो आपका बाइनरी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए हम लिख देते हैं। सबसे पहले एक आया तो एक लिखिए, दो जीरो आए तो दो जीरो को लिखिए, फिर वन आया तो वन लिखिए, फिर जीरो आया तो जीरो लिखिए और बेस या रेडिक्स टू लगाइए और दोस्तों अपना आंसर ले लीजिए। तो देखा किसने अमेजिंग तरीके से इस क्वेश्चन को हमने कर लिया। आइए दोस्तों इसी तरीके से हम दूसरे भी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया था fifty four, fifty four two, fifty two ten, tens to tens to two में चेंज करना है। तो आइए दोस्तों फिफ्टी फोर को हम कर लेते हैं, इस तरह से हम फिफ्टी फोर लिख लेते हैं, फिफ्टी फोर, और यहाँ पर क्या होगा, कैरी हो जाएगा हमारा, और यहाँ से दो देंगे तो सत्ताईस हो जाएगा आपका, सत्ताईस दूना चौवन होता है आपका। फिर यहाँ पे कैरी क्या बचेगा, जीरो बचेगा, दो से काटेंगे तेरह दूना छब्बीस होगा, कैरी वन बचेगा। फिर दो से काटेंगे दोस्तों दो छंग बारह हो जाएगा, फिर से कैरी वन, फिर दो से करेंगे दो तीन छः तो जीरो, फिर दो से करेंगे दो एक का दो और यहाँ पे वन, फिर एक बार और देते हैं दोस्तों दो होगा, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे वन, और यहाँ पे दोस्तों इस तरह से हम लिख देते हैं नीचे से ऊपर की तरफ, तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे one one zero one one zero और बेस या रेडिक्स आपका टू हो जाएगा। तो गाइस आपका आंसर जो है यही आ जाएगा बिना कुछ किए हुए। तो आपने देखा कितने अमेजिंग तरीके से करते हैं। इसके कुछ मैं होमवर्क दे देता हूं जो आप करके हमें व्हाट्सएप पे भेजेंगे, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा आपका सत्ताईस टेन में है, इसको चेंज कीजिए दूसरे में। चौथा क्वेश्चन दोस्तों आपको मैं होमवर्क दे देता हूँ, सत्रह है, बेस या रेडिक्स टेन है, चेंज कीजिए इसको टू करके। अब इसको दोनों चेंज कीजिए। अब देखिए दोस्तों हमने दो बता दिए, नीचे से ऊपर इसको लिखते हैं, अभी मैं ऊपर से नीचे कब लिखते हैं अभी वो भी बताऊंगा। तो ये दोनों क्वेश्चन आप करके हमें व्हाट्सएप पे जरूर भेजिएगा। तो इस तरह से दोस्तों इस पेज हमारा फिल हो चुका है, तो मैं इसको साइड में रखता हूँ और मैं आपके लिए एक दूसरा पेज ले लेता हूँ। अब दोस्तों इतना हो गया, इसमें एक दूसरा मेथड आता है दोस्तों, इसी में मान लेते हैं दो क्वेश्चन हमने बताए, तीसरी पॉइंट पे हम ले लेते हैं और दो हमने होमवर्क दे दिए। तो मान लीजिए तीसरी पॉइंट एक क्वेश्चन और आता है दोस्तों, 0.125 दशमलव में आता है 125, बेस या रेडिक्स 10 और चेंज इनटू किसमें, बाइनरी नंबर सिस्टम में। तो दोस्तों इसको कैसे करते हैं, इसको सबसे पहले करते हैं कि 0.125 होता है गुणे दो से मल्टीप्लाई कीजिए, जो आए यहाँ पे लिखिए zero point zero point two five zero हो जाएगा, यहाँ पे 250 हो जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पे जो आएगा ये हमारे एक प्रकार से कैरी होता है उसको लिख लेंगे, नहीं कुछ मिला तो यहाँ हम जीरो लिख लेते हैं। अब इसको फिर लाइए इस वाले पॉइंट को, तो जीरो दशमलव आपका क्या हो जाएगा 250 गुणे दो, अब इसको कर लेंगे जीरो दशमलव five zero zero is equal to zero हो जाएगा। फिर दोस्तों दशमलव को उधर वाला लाइए, दशमलव हमेशा उधर वाला ही लाते हैं, तो दशमलव हो जाएगा यानी 500 गुणे two equal to one point zero zero is equal to one, क्योंकि यहाँ से आ गया। फिर अगला लेंगे दोस्तों zero point zero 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 गुणे दो is equal to zero दशमलव zero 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 is equal to zero हो जाएगा। अब दोस्तों अगर इस टाइप का दिया और इसमें चेंज करते हैं तो इसको ऊपर से नीचे की तरफ लिखते हैं, यानी आपका आंसर क्या होगा, सबसे पहले आपका दशमलव लग जाएगा, फिर जीरो जीरो होगा, फिर वन जीरो हो जाएगा, बेस या रेडिक्स दोस्तों आपका टू हो जाएगा और आपका जो आंसर फाइनली है वो यही आ जाएगा। तो आपने देखा कितने अमेजिंग तरीके से हमने इस क्वेश्चन को समझा। आइए दोस्तों एक आध दो क्वेश्चन और करते हैं, फिर हम आपको कुछ क्वेश्चन होमवर्क दे देते हैं। आइए चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आपका 0.75 है, आपका बेस या रेडिक्स टेन हो जाएगा, चेंज इनटू टू में करना है आपको। अब देखिए इसको कैसे करेंगे, 0.75 है गुणे दो है इज इक्वल जब करेंगे 1.50 हो जाएगा, इज इक्वल टू वन आ जाएगा। ये आपके कैरी है, ठीक है, ये आपकी कैरी। तो यहाँ से बचा क्या 0.50 गुणे two is equal to one point zero zero is equal to one. फिर इसके बाद क्या होगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो गुणे दो इज इक्वल जीरो दशमलव zero zero is equal to zero. तो इसको क्या करते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ लिख लेते हैं, तो implies that one one zero one one zero और यहाँ पे आपका बेसिकली क्या आ जाएगा, यहाँ टू जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक दशमलव सबसे पहले लगाते हैं, तो इस दशमलव को लगा दीजिएगा तो आपका आंसर यहीं पर हो जाएगा, कुछ करना नहीं है। आइए दोस्तों हम आपको कुछ होमवर्क प्रोवाइड करा देते हैं जो कि आप सॉल्व करके हमें व्हाट्सएप पे भेजिएगा। आइए हम पांचवा क्वेश्चन इसको मान लेते हैं। तो आपका जो क्या हो जाएगा बेसिकली zero point six two five, six two five ten is equal to two में चेंज कीजिए। अगला दोस्तों है आपका, आपके सामने ए रहा zero point two five बेस या टेन होगा is equal to is equal to यहाँ कितना हो जाएगा आपका टेन होगा। तो यहाँ पे आपको हमको कितने में करना है, टू में चेंज करना है। दोस्तों इस दोनों क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और हमें व्हाट्सएप पे जरूर भेजिएगा। दोस्तों आइए हम अगला कन्वर्जन की तरफ चलते हैं जिसका नाम है decimal number system to decimal number system to decimal number system to binary number system, number system, decimal number system to binary number system दोस्तों, जो कि दूसरा कन्वर्जन है। अगर डेसिमल में दिया है तो एक सेकंड गाइस, डेसिमल से बाइनरी तो हमने बदल लिया, इसको octal में कर लीजिएगा, ठीक है। डेसिमल से बाइनरी हमने बदल लिया तो octal में कर लीजिएगा, कोई गलती नहीं होने वाली यहाँ पे। तो इसी तरीके से दोस्तों हम octal में भी मेथड का यूज करते हैं। आइए दोस्तों कैसे करते हैं, सबसे पहले एग्जाम्पल के जरिए समझते चलते हैं। मान लीजिए दोस्तों मेरे पास है 98 है, बेस या टेन है, हमको चेंज करना है किसमें, octal में, यानी एट में। तो हम इसको क्या करेंगे दोस्तों, इस तरह से एक खींच लेंगे और यहाँ पर हम 98 को लिख देंगे और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, कैरी चलेगा। इसी तरीके से आठ को यहाँ लाएंगे, अब देखिए भाग देंगे, आठ एक का आठ हो जाएगा, आठ दूना सोलह हो जाएगा, तो यहाँ पे दो बचेगा तो दो को हम यहाँ लिख देंगे साइड में। फिर देखिए आठ से करेंगे तो आठ एक का आठ हो जाएगा, चार बचेगा यहाँ लिख देंगे। फिर आठ से करेंगे तो जीरो लिखेंगे, फिर वन लिख देंगे। फिर इसके क्या करेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ लिख देंगे, यानी one four two, one four two आपका बेसिकली एट हो जाएगा। तो गाइस आपका जो आंसर है ना यही आ जाएगा। देखा कितने अमेजिंग तरीके से हमने किया। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ इसके बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन मान लेते हैं, इसका ये रहा, इसका मान लेते हैं चौबीस, चौबीस टेन इंटू एट हो जाएगा, ये बेसिकली आपका हो जाएगा। अब इसको दोस्तों कैसे करेंगे, आइए यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से है। तो यहाँ पे हम चौबीस के लिए शिफ्ट कर रहे हैं तो चौबीस लिख लेंगे, यहाँ पे आठ ला देंगे। ये हमारा क्या होता है, यहाँ पे कैरी लिखते हैं इधर इस साइड में, तो आठ तिरी चौबीस हो जाएगा, तीन बार गया कैरी जीरो मिला। अब यहाँ से कितना बार जाएगा, आठ बार, आठ बार वैसे दिखाने के नहीं तो आपको ऐसे करके लिखना होगा, तो इस तरह बचाने के लिए आपको एक करना पड़ता है। जीरो होगा, यहाँ तीन होगा और नीचे से ऊपर को लिख देंगे, यानी तीन जीरो और ये आपका आठ हो जाएगा, तीन जीरो आपका आठ आ जाएगा। तो देखा आपने कितने अमेजिंग तरीके से इस क्वेश्चन को कर लिए हम लोगों ने। आइए दोस्तों लगे हाथ इसके आपको एक दो होमवर्क भी दे देते हैं, लेकिन होमवर्क से पहले थोड़ा सा कुछ और ले लो यार, इसके दशमलव वाले पॉइंट के समझ लो, ठीक है। होमवर्क अभी देंगे ही, पहले दशमलव वाले पॉइंट को समझ लो। दशमलव में मान लीजिए zero point two five Zero point two five change ten change into किसमें हो जाएगा, चेंज इनटू बाइनरी में। Change, change into, sorry guys थोड़ा सा माइंड में सेट हो चुका है बाइनरी इसलिए आ जा रहा है, लेकिन यहाँ पे किसमें करना है, एट में करना है, यानी octal में करना है। तो क्या करेंगे, जीरो पॉइंट टू फाइव गुणे आठ इज इक्वल टू पच्चीस अट्ठे कितना होगा, पच्चीस अट्ठे आपका बेसिकली हो जाएगा दो सौ, तो टू पॉइंट जीरो जीरो कैरी हमारा टू हो जाएगा। फिर यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो जीरो गुणे आठ हो जाएगा, फिर zero point zero zero is equal to zero आ जाएगा। इसको दोस्तों कैसे लिखते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ, यानी क्या आ जाएगा, पॉइंट सबसे पहले लगा लीजिए, दो लगा लीजिए, जीरो लगा लीजिए, और आपका इसी तरीके से यहाँ पे आपका बीस पॉइंट टू जीरो आ गया और यहाँ बेस लगा दीजिए, तो यही गाइस आपका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन इस पर और भी हम बता देते हैं गाइस, फिर आपको हम होमवर्क दे देते हैं जो कि आप सॉल्व करके हमें व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं। तो आइए आइए हम उस क्वेश्चन को खोजते हैं। तो आपके सामने ये रहा क्वेश्चन, अपने से भी बना सकते हैं हम। यहाँ पे मान लीजिए इस तरह से बना लेते हैं जीरो पॉइंट फाइव जीरो। और एक बात बता दूं दोस्तों, अगर कोई आपने ऐसा किया अंक बार बार रिपीट हो रही है तो वहीं पर छोड़ देंगे दोस्तों, वही आपका आंसर हो जाएगा। मान लीजिए जीरो पॉइंट फाइव है, जीरो पॉइंट फाइव है और यहाँ पे, और zero point five ten is equal to eight में चेंज करना है। तो यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों, जीरो पॉइंट फाइव लिखूंगा, गुणे लिखूंगा, आठ लिखूंगा, आठ पच्चीस चालीस यानी फोर पॉइंट जीरो हो जाएगा, इक्वल टू चार हो जाएगा। फिर क्या होगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो गुणे आठ हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो दशमलव जीरो जीरो is equal zero. अब ऊपर से क्या करेंगे, नीचे की तरफ लिख देंगे, यानी implies that point four zero point four zero और आपका ये क्या आ जाएगा, एट हो जाएगा। तो गाइस आपका आंसर यहीं पर आ जाएगा। तो आपने देखा यार कितने अमेजिंग तरीके से हमने किया। आइए इसके कुछ होमवर्क हैं हम उनको दे देते हैं। ये समझ लीजिए ये होमवर्क है, आप इसको सॉल्व कीजिए और हमारे व्हाट्सएप पे ज़रूर से भेजिएगा। तो होमवर्क में आपका एक क्वेश्चन रहेगा, देखिए आपका है सत्रह, सत्रह आपका टेन और चेंज इनटू किसमें है, octal में आपको चेंज करना है। दूसरा क्वेश्चन हम यहाँ पे दे देते हैं, दूसरा क्वेश्चन हम देख लेते हैं, फिफ्टी फोर है, fifty four ten is equal to fifty four हमारा है यहाँ पे, फिफ्टी फोर को हम चेंज कर लेते हैं किसमें, एट में कर लेते हैं, ठीक है, एट में हम कर लेते हैं। तो दोस्तों ये दो क्वेश्चन रहे। अगला क्वेश्चन अपने से भी यहाँ बना सकते हैं, zero point six two five है, सिक्स टू फाइव है और यहाँ पे दस, यहाँ पे कितना जाएंगे, यहाँ पे हमारे बेसिकली जाएंगे दस और चेंज इनटू, चेंज इनटू किसमें, आठ में हो जाएंगे। तो इस तर, इस तरीके मतलब बेस सीरीज आठ के साथ यहाँ पे इंटरचेंज होंगे। तो इस तरीके से यार आप देख सकते हैं काफ़ी सारे क्वेश्चन है, तो इन सबको हल करके हमें व्हाट्सएप पे जरूर भेजिएगा। इस तरह देख सकते हैं हमारा पेज फिल हो चुका है पूरा। तो हम एक दूसरा पेज लेते हैं जिसपे हम आपको अगला कन्वर्जन बताते हैं, जिसका नाम है डेसिमल से। डेसिमल में से हमने octal को तो कन्वर्ज करना सीख लिया, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, octal से मतलब यहाँ पे हम डेसिमल से Hexa-decimal में कन्वर्ट करना सीखेंगे। तो क्या हमारा है, डेसिमल, Decimal to hexadecimal, hexa-decimal, hexadecimal. तो दोस्तों आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपका मतलब किसमें कन्वर्ट करना है, डेसिमल नंबर सिस्टम से Hexa-decimal नंबर सिस्टम में कैसे बदलते हैं, आइए इसको कैसे करते हैं। देखिए दोस्तों पुराना नियम जैसे हमने देखा कि दो से भाग देते थे, दो से गुणा करते थे, फिर हमने देखा कि आठ से गुणा करते थे, आठ से भाग देते थे। इसी तरीके से हेक्सा का बेस ऑलरेडी सोलह होता है, तो हम सोलह से भाग देंगे और सोलह से गुणा के टर्म में लिखेंगे। तो आइए दोस्तों उसी तरीके से करते हैं एग्जाम्पल एक को, मतलब सबसे पहले हम एक को ले लेते हैं, तो जो कि आपका एक फिफ्टी फोर है, ये आपका बेस ऑलरेडी टेन है, इसको चेंज करना है Hexa-decimal यानी सोलह में। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस तरह से चौवन को लिख लेंगे फिफ्टी फोर को, और ये आपका क्या हो जाएगा, कैरी हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे सोलह भाग देंगे, सोलह बत्तीस सोलह तिया अड़तालीस, तो तीन बार गया अड़तालीस आ गया, तो अड़तालीस और दो पचास छः बचेगा, तो छः को यहाँ लिख लीजिए, कैरी बच गया। तो फिर सोलह से भाग दीजिए, जीरो लिखिए, तीन को यहाँ लिखिए, नीचे से ऊपर की तरफ लिख दीजिए, यानी तीन छः और आपका बेस रेडियस हो जाएगा सोलह, तीन छः और बेस रेडियस सोलह। तो गाइस आपका आंसर यहीं पर आ जाएगा। अगला हम बढ़ते हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन और इसी तरीके से देखते हैं। मान लीजिए दोस्तों हमारे पास नब्बे आ जाता है, ठीक है, नब्बे इस तरह से आ जाता है, नब्बे है दोस्तों और हमारे पास है सोलह। अब हम सोलह से यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं कैरी, कैरी लिखते हैं। अब सोलह से बात देंगे, सोलह पच्चीस अस्सी हो जाएगा, दस बचेगा तो दस को यहाँ लिख लेंगे, लेकिन दस को क्या बोलते हैं दोस्तों, ए बोलते हैं। अब इसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ से सोलह हो जाएगा, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे पाँच, और हम इसको क्या लिखेंगे, नीचे से ऊपर के लिखेंगे, तो आपका जो आंसर होगा वो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे पाँच ए, पाँच ए बेस या रेडियस आपका सोलह हो जाएगा, इज इक्वल टू किसके बराबर है ये आपके नब्बे, नब्बे था बेस टेन के साथ, ठीक है। तो यही गाइस आपका आंसर आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं ना कितना अमेजिंग तरीके से और कितना फास्टली तरीके से हम लोग कुछ सबका आंसर ला रहे हैं। आइए इसके कुछ और क्वेश्चन है उनको भी समझ लेते हैं। मान लीजिए तीसरे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, दशमलव वाला zero point two five zero, two five zero और यहाँ बेस है radius ten, change into ten, change into सोलह के साथ करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे zero point two five zero गुणे सोलह is equal to देखिएगा क्या होगा, पहले तो हमारा जीरो होगा, फिर सोलह पच्चीस अस्सी के जीरो हाथ में गए आठ, सोलह दूना बत्तीस आठ चालीस हो जाएगा, ठीक है, दशमलव तीन स्थान पे, तो आपका बेसिकली क्या आ जाएगा, यहाँ पे चार आ जाएगा कैरी। फिर यहाँ पे क्या होगा, जीरो दशमलव जीरो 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 गुणे सोलह इज इक्वल टू जीरो दशमलव जीरो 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 और यहाँ पे जीरो आ जाएगा। हम क्या करते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ लिख लेते हैं, यानी इम्प्लाइज that आपका क्या आ जाएगा फोर जीरो बेस या रेडिक्स सोलह और गाइस आपका आंसर यही हो जाएगा। तो आपने देखा ना कितने अमेजिंग तरीके से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को किया। आइए एक क्वेश्चन को और करते हैं और एक दो आपको होमवर्क भी दे देते हैं। इसी तरीके से मान लीजिए आपको दे दें हम six two five, six two five ten change into change into सोलह। लेकिन बता दूं दोस्तों ये सब जो आप देख रहे हैं ना, ये सब तो चेंज हम करेंगे, अभी आपको होमवर्क देंगे तो आप करके व्हाट्सएप जरूर भेजिएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या करेंगे 625, तो हम क्या करेंगे, ध्यान रहे कि इसमें हाँ एक गलती देखिए थोड़ी सी हमारी हो गई, यहाँ पॉइंट लगाना बहुत जरूरी है, ठीक है, यहाँ पॉइंट लगा के सभी लिखते हैं। तो अब देखिए यहाँ 625 है, चलिए 625 के लिए हम कर लेते हैं, 625 है और यहाँ पे हमारे पास 16 है, तो क्या होगा सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस, सोलह तीन ही बार जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा हमारा। एक सेकेंड गाइस, एक सेकेंड, यहाँ देखिए हमने 625 कर लिया, हम इसको पॉइंट में कर लेते हैं, ठीक है, पॉइंट में कर लेंगे क्योंकि हम पॉइंट वाला आपको सिखा दें, यहाँ पे ये वाला सिखाई दिए, तो क्या होगा जीरो पॉइंट, हालांकि क्वेश्चन यही फॉर्म में बना था आपका, लेकिन हम इसको फॉर्म में बना लेते हैं ताकि हमको यहाँ हल करने में आसानी हो। जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव होगा गुणे सोलह होगा, ठीक है, दशमलव लगा दिए तो इस तरह से सोलह होगा। अब करते हैं सोलह पचे अस्सी, सोलह दूना बत्तीस आठ चालीस के जीरो, ठीक है, चालीस के जीरो, और यहाँ पे आपके कैरी जो हो जाएंगे वो आपके कितने हो जाएंगे चार, और सोलह छक्का छियानवे चार सौ, तो यहाँ पे आपके बेसिकली कितने हो जाएंगे, यहाँ पे हो जाएंगे आपके सौ हो जाएंगे, और दशमलव कितने स्थान पे, दशमलव एक दो तीन स्थान पे इज इक्वल टू दस, और दस को हम क्या लिखते हैं दोस्तों, ए लिखते हैं। फिर आपका क्या हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 गुणे सोलह इज इक्वल टू जीरो दशमलव zero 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 is equal to यहाँ क्या हो जाएगा आपका जीरो। अब देखिए क्या करेंगे, ऊपर से नीचे की तरफ लिख देंगे, यानी इंप्लाइज दैट ए हो जाएगा जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पॉइंट एक ठो लगेगा और यहाँ पे आपका बेसिकली क्या हो जाएंगे, बेसिकली आपका सोलह, और ये जीरो लगाना दोस्तों नहीं लगाओगे तो भी चलेगा और लगा दिए तो भी चलेगा। अब देखिए ना यहाँ इमेजिन तरीके से हमने क्वेश्चन किया। आइए एक दो होमवर्क भी दे देते हैं, एक दो आपको क्या करते हैं, और हाँ ध्यान रहे अगर दोस्तों ये रिपीट होने लगता है, कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों ये चीज़ें रिपीट होती हैं, ये वाली ये वाली तुम्हारी चीज़ खत्म हो जाएगी, ये वाली चीज़ें रिपीट होती जाती हैं, तो देखेंगे जहाँ रिपीट हो रही है बस उतना लिख के छोड़ देते हैं, आगे ऐसे हो जाएगा, हमसे उससे नहीं मतलब रहेंगे। आइए एक, एक दो एग्जाम्पल को मतलब होमवर्क के तौर पर ले लीजिए। है आपका point seven seven five seven seven five ten change into सोलह में, आप सोलह में कन्वर्ट कीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों देते हैं, इसका दूसरा देते हैं forty three base ten change into change into आपका क्या हो जाएगा सोलह में आप कन्वर्ट करिए। अगला एक क्वेश्चन और देते हैं eighty eight base ten change into सोलह में। तो दोस्तों ये सब एरिया है आपके चार पांच क्वेश्चन जिसको आप हल कीजिए और हमारे व्हाट्सएप पे भेजना बिल्कुल भी ना भूलें। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, यदि पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरीके आप लोग के लिए डेली वीडियोस चलाते रहते हैं। अब वीडियो पर एंड करते हैं, मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट पार्ट में कुछ नई इमेजिंग ट्रिक के साथ, यानी कहने का मतलब binary to decimal, binary to octal, binary to Hexa-decimal कैसे कन्वर्ट करते हैं उस वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।